नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Atul Nagarkar और आज हम बहुत ही इम्पोर्टेंट पब्लिक नोटिस एक जो यूजीसी की तरफ से आया है, बहुत ही इम्पोर्टेंट है। देखो, इससे पहले हम Ph.D जब करने वाले हैं या करते थे तब हमें Ph.D की एंट्रेंस एग्ज़ाम अपीयर होना पड़ता था। हर विश्वविद्यालय की एक एंट्रेंस एग्ज़ाम Ph.D के लिए सुनिश्चित की जाती थी और उस हिसाब से जो अपीयर स्टूडेंट्स अपीयर हो जाते थे और Ph.D का एडमिशन होता था। और या तो NET Exam जो पास है उनके लिए सीधे इंटरव्यू तक उनको मौका मिलता था और उस इंटरव्यू की के ज़रिए उनको एडमिशन मिल जाता था। लेकिन हर विश्वविद्यालय या यूनिवर्सिटी हर कोई एग्ज़ाम लेता था। एंट्रेंस एग्ज़ाम का जो तरीका है वो अलग-अलग हो जाता था इस वजह से। और नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, इसमें बहुत सारे बदलाव हायर एजुकेशन में आ गए हैं। और यह आज का जो 27 मार्च का जो ये नोटिफिकेशन है, आज ही नोटिफिकेशन आया है, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है, सबको समझना ज़रूरी है कि इसमें क्या दिया है। तो यहाँ पे देखिए, इन्होंने इस नोटिस में ये बहुत ही इम्पोर्टेंट बात इन्होंने कही है, नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट, यानी हम उसे NET Exam कहते हैं, NET as an entrance test for admission to PhD। PhD को एडमिशन अगर लेना है तो आपको NET Exam पास होनी है। उसमें डिटेल में हम जाएंगे, देखेंगे क्या-क्या दिया है उन्होंने। तो उसमें पहला पैराग्राफ देखिए, the University Grants Commission conduct the National Eligibility Test through the National Testing Agency. ये जो NET के एग्ज़ाम है वह कंडक्ट करने का कार्य नेशनल टेस्टिंग एजेंसी करती है। The NET is conducted twice a year in June and December. NET की जो एग्ज़ाम कंडक्ट होती है वह पूरे साल में दो बार कंडक्ट होती है, एक तो जून में और दूसरी दिसंबर में। Currently the NET score are used the NET scores are used to award junior research fellowship and as eligibility for appointment as assistant professor for those with a master degree.
तो यहाँ उन्होंने दिया है कि एक तो जेआरएफ लेने के लिए आपको NET Exam को अपीयर होना होता है, और दूसरी असिस्टेंट प्रोफेसर अगर आपको अपॉइंटमेंट होना है या आपको वो पोस्ट लेनी है तो आप नेट क्लियर करना ज़रूरी होता है। इन दो, दो वजह से आपको NET Exam अपीयर करना या पास होना ज़रूरी है। उसके बाद जो सेकेंड पैराग्राफ है वह देखेंगे। Many universities conduct their entrance test for admission to PhD programs, requiring the students to write multiple PhD entrance tests. To help the students with one national entrance test for PhD admissions as part of implementing the National Education Policy 2020, the UGC constituted an expert committee to review the provisions of National Eligibility Test. तो बहुत सारे यूनिवर्सिटीज़ में बहुत सारी PhD एडमिशन के लिए जो अलग-अलग एग्ज़ाम्स हो जाती थी, यह स्टूडेंट्स के लिए सहूलियत नहीं होती थी। इस वजह से एक कमेटी बनाई गई और उस कमेटी ने जो रिकमेंडेशन दिए, और वह कमेटी जो बनाई गई है वह नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो है 2020 की, उस हिसाब से वह कमेटी बनाई गई थी, एक्सपर्ट कमेटी, और उन्होंने जो रिकमेंडेशन दिया है उस रिकमेंडेशन के अनुसार यह आज का नोटिफिकेशन है। तीसरा पैराग्राफ हम देखेंगे। Based on the expert committee's recommendation in its 578th meeting held on 13 March 2024, the UGC has decided that from the academic session 2024 to 25, the NET score can be used for admission to PhD programs in place of entrance tests conducted by the different universities or higher education institutes. तो डिफरेंट डिफरेंट इंस्टीट्यूट है या यूनिवर्सिटीज़ है, वह अलग-अलग जो एंट्रेंस लेते थे, इसके अलावा अब एक ही एग्ज़ाम होगा और नेट में उनका उसका प्रावधान होगा, जो कि जो, अ, एक्सपर्ट कमेटी है उनके रिकमेंडेशन के अनुसार। तो उसके बाद हम देखेंगे, <clears throat> ये देखिए बहुत ही इम्पोर्टेंट सेंटेंस है। From June 2024, from June 2024 onwards, therefore the NET candidates will be declared eligible in three categories. तो जब आप नेट का नोटिफिकेशन आए, आ जाएगा जून 2024 के लिए, तब आपको यह ध्यान रखना है होगा, उस नोटिफिकेशन में बहुत सारी बातें क्लियर भी हो जाएगी, लेकिन यहाँ ब्रॉडली हम देखेंगे तो कैटेगरी 1, कैटेगरी 2 और कैटेगरी 3 उन्होंने इस नोटिफिकेशन में दिए हैं। तो हम ये जानेंगे कि कैटेगरी 1 में फॉर्म भरना है, कैटेगरी 2 में फॉर्म भरना होगा या कैटेगरी 3 में, तो उसमें फ़र्क क्या है, उसमें डिफरेंस क्या है। ठीक है, कैटेगरी 1 को पहले देखेंगे।
ये सब, ये जो नया रूल है जून 2024 से लागू होने वाला है, यह बात ध्यान में रखिए। कैटेगरी वन में देखिए, eligible for admission to PhD with JRF and appointment as assistant professor. तो कैटेगरी वन अगर हो जाते हैं तो आपको जेआरएफ भी मिलेगी और उसके साथ आप असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए अपॉइंट हो सकते हैं, एलिजिबल हो जाएंगे। कैटेगरी टू में क्या है, eligible for admission to PhD without JRF, मतलब ओनली असिस्टेंट प्रोफेसर, ये जो है वह सेकंड कैटेगरी है, उसमें जेआरएफ का प्रावधान नहीं होगा, ठीक है। And appointment as assistant professor, that is category two. अभी आप कहेंगे कैटेगरी वन और टू में क्या डिफरेंस है, तो कैटेगरी वन अगर आप पास हो जाते हो तो उसमें आपको पीएचडी के एडमिशन के लिए एलिजिबल है और जेआरएफ भी आपको मिलने वाली है, और अगर चाहे तो आप आगे जाके असिस्टेंट प्रोफेसर भी बन सकते हैं। लेकिन कैटेगरी टू में आपको पीएचडी को एडमिशन भी मिलेगा, आप असिस्टेंट प्रोफेसर भी बन जाओगे, लेकिन अगर कैटेगरी टू का फॉर्म आप भरते हो तो आपको जेआरएफ यानी जूनियर रिसर्च फेलोशिप नहीं मिलेगी। कैटेगरी थ्री की बात करेंगे, category three eligible for admission PhD programme only and not for the award of JRF और अपॉइंटमेंट एज असिस्टेंट प्रोफेसर। तो यहाँ खाली पीएचडी होगी, पीएचडी का एडमिशन के लिए हेल्प होगी। यह कैटेगरी थ्री जो अगर नेट पास हो जाते हो तो आपको पीएचडी का एडमिशन मिलेगा। हाँ, पीएचडी का एडमिशन मिलेगा यानी आपको उस मार्क्स के हिसाब से मिलेगा, ऐसा नहीं है कि आप पास हो गए तो सीधे जाके मिलेगा। और ये देखिए आगे जाके ये नोटिफिकेशन उसमें दिया है, ये पीएचडी के जो है, पीएचडी के लिए जो नेट के जो मार्क्स है वो भी काउंट होने वाले हैं, ये आगे जाके मैं आपको बता देना देता हूँ। तो ठीक है, इसमें कैटेगरी वन में आप जेआरएफ भी हो गए होंगे, पीएचडी को एडमिशन भी मिलेगा और असिस्टेंट प्रोफेसर होंगे। कैटेगरी टू में आपका जेआरएफ नहीं होगा, पीएचडी एडमिशन और असिस्टेंट प्रोफेसर होंगे। कैटेगरी थ्री में आप जेआरएफ नहीं मिलेगी आपको, असिस्टेंट प्रोफेसर के एलिजिबल नहीं रहोगे, खाली पीएचडी के प्रोग्राम के लिए एडमिशन के लिए ये कैटेगरी थ्री हेल्पफुल रहेगी। आगे जाएंगे हम, दूसरा पेज देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे the determination of eligibility of NET for different categories is summarized below. ये जो ऊपर दिया है उसको ही उन्होंने एक टेबल में समराइज करके आपके सामने प्रस्तुत किया है। कैटेगरी वन में आपको जेआरएफ है, कैटेगरी वन पास हो जाते हो तो आप असिस्टेंट प्रोफेसर भी एलिजिबल है और पीएचडी के लिए एडमिशन के लिए भी आप अपीयर हो सकते हैं। कैटेगरी 2 में जेआरएफ नहीं मिलेगी आपको, जेआरएफ नहीं मिलेगी, लेकिन आप असिस्टेंट प्रोफेसर हो, हो सकते हो या पीएचडी एडमिशन के लिए अपीयर हो सकते हो। कैटेगरी 3 में आपको जेआरएफ नहीं मिलेगी। कैटेगरी 3 में आपको असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलिजिबिलिटी भी नहीं मिलेगी, लेकिन कैटेगरी 3 में आपको एडमिशन मिल सकता है और उस हिसाब से आप अपीयर पीएचडी के एडमिशन के लिए हो सकते हैं। अब नीचे क्या दिया है ये देखिए, नीचे उन्होंने दिया है the result of NET will be declared in percentile along with the marks obtained by a candidate to utilize the marks for admission to PhD. बहुत ही इंपॉर्टेंट ये लाइन है। देखिए इससे पहले क्या होता है, यू आर क्वालिफाइड ये शब्द आ जाता था NET Exam जब पास होते थे तब। अब क्या उन्होंने दिया है, इसके आगे आप अगर नेट हो जाते हैं तो आपको परसेंटाइल दिया जाएगा और वह भी मार्क्स के साथ, मतलब आपके मार्क्स कितने आपको नेट में मार्क्स मिले यह आपको पता चलेगा और यह एडमिशन के लिए उपयोगी होगा। ये पहली लाइन बताती है। अब आगे देखिए, देखिए यहाँ पे in the JRF qualified students are admitted into PhD program based on the interview as per the University Grants Commission minimum standard and procedure for award of PhD degree regulation 2022। अब इसके आगे जून 2024 के आगे जो भी पीएचडी को अपीयर होने वाले हैं या पीएचडी होने वाले हैं उनके लिए जो रेगुलेशंस दो, 2022 के रेगुलेशंस है, अभी जो चल रहे हैं वो रेगुलेशंस कौन से हैं? 2019 के रेगुलेशंस अब भी चल रहे हैं, लेकिन आगे जाके जून के बाद जो भी रेगुलेशंस इम्प्लीमेंट हो जाएंगे वह minimum standard and procedure for award of PhD degree regulations 2022 के हो गए। उस हिसाब से आपको एडमिशन पीएचडी के लिए या J, J R F qualified students को मिलेगा। आगे देखिए, for students who qualify in categories 2 and 3, देखिए यहाँ पे, यहाँ कैटेगरी 1 नहीं है, जो छात्र कैटेगरी 2 और 3 में क्वालिफाई करेंगे 70% weightage will be given for test score. ये जो आपको नेट में मार्क्स मिलेंगे ना वो अभी मायने रखे जाएंगे, उसका बहुत ही इंपॉर्टेंस होगा। क्यों होगा? क्योंकि वह मार्क पीएचडी एडमिशन के लिए 70% का वेटेज उन्होंने दिया है। कितना वेटेज दिया है? 70% का वेटेज उन्होंने दिया है। अब आगे देखिए, 30% weightage for the interview for admission to PhD program. और 30% वेटेज किसको दिया है? इंटरव्यू को दिया है।
उसके बाद देखिए, the PhD admission will be based on the combined merit of NET marks and the marks obtained in the interview और वाइवा वोस। तो इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन होगा, उसका जो मेरिट लिस्ट बनेगा, उस हिसाब से आपको PhD के प्रोग्राम में एडमिशन मिलेगा। यहाँ तक ठीक है। आगे देखिए, the marks obtained in the NET by candidates in categories 2 and 3 will be valid for period of 1 year for admission to PhD. 1 year. देखिए ये दोस्तों, यहाँ पे चौंकाने वाली बात ये होगी, अगर कैटेगरी 2 और कैटेगरी 3 में आप नेट पास भी हो जाएंगे और उसके बाद आप कैटेगरी 2 के हिसाब से अगर आप असिस्टेंट प्रोफेसर भी बन जाएंगे तो एक साल के बाद आपको फिर नेट की एग्ज़ाम देनी होगी, तभी आपको आगे जाकर PhD का एडमिशन हो सकता है। जब तक आप PhD करना चाहते हैं तब तक नेट की एग्ज़ाम आपको देनी होगी, क्योंकि कैटेगरी 2 और 3 की वैलिडिटी 1 ईयर की है। मतलब मान लो कि आपने अभी एग्ज़ाम दिए है और एक साल में PhD का कोई रिक्रूटमेंट जो आपकी यूनिवर्सिटी, आपको जिस यूनिवर्सिटी में चाहिए उनका आया ही नहीं है नोटिफिकेशन, तो उस हिसाब से अगर वह पीरियड आगे चल चला जाता है तो आपको बाद में नेट की एग्ज़ाम देनी होगी, यह बात समझिए। उसके बाद देखिए, the notification and bulletin of information for NET June 2024 will be issued by the National Testing Agency shortly. मतलब जून 2024 में जो नेट की एग्ज़ाम होगी उसका जो नोटिफिकेशन आएगा वह थोड़े ही दिन में NTA national testing agency की ओर से आने वाला है और उसको आप इस वेबसाइट पे चेक कर सकते हो। वेबसाइट का नाम क्या है? U G C net dot N T A dot N I C dot in. इस वेबसाइट पे आप चेक कर सकते हो। तो यह छोटा सा नोटिफिकेशन आज जो 27 तारीख को आया है, 27 मार्च 2024 को, वह आपको मुझे बताना था। अगर PhD करना है तो नेट बहुत बहुत ज़रूरी हो गई है और आपको नेट की प्रिपरेशन, JRF, उसके बाद आपको असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए और उसके साथ साथ PhD के लिए भी महत्वपूर्ण है। इस वजह से आप अगर नेट के एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो बहुत ही सीरियस होके दीजिए और वह कैटेगरी 1 में अगर आप पास हो जाते हो तो बाद में आप मतलब पूरी लाइफ में उसके बाद नेट नहीं देंगे तो भी चलेगा, आपको PhD का एडमिशन till the end of your life valid रहेगा। मतलब ऐसा तो नहीं है अगला नोटिफिकेशन आएगा तो उसमें भी चेंज हो सकता है, लेकिन कैटेगरी वन में बहुत ज़्यादा आपका बेनिफिट है। कैटेगरी टू और थ्री में, कैटेगरी थ्री में तो आपको Ph.D. का एडमिशन मिलेगा, बाकी कुछ फैसिलिटी या बेनिफिट उसमें नहीं है। लेकिन कैटेगरी वन में बहुत सारे बेनिफिट है, कैटेगरी टू में भी है, लेकिन कैटेगरी थ्री में Ph.D. का एडमिशन उतना ही सीमित है। तो आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं मैं NET Exam के लिए। आने वाली जितनी भी सारी एग्ज़ाम्स होगी उसके लिए मैं आपको शुभकामनाएं देता हूं। धन्यवाद।